असलाम अलेकुम स्टूडेंट्स आज जो हमारी एक्ससाइज है वो है 6.2, sorry 6.3, question number 1 का part 1 है, इसमें statement देखें, use the factorization to find the square root of the flowing expression, square root के साथ आप ने इसको factorize करना है, तो start करते हैं, सबसे पहले जो equation आपको given है, इसको हम factorize करेंगे, minus 6xy minus 6xy plus 9y square, यहाँ पर अगर इस equation में आप देखें तो हमारे पस यहाँ पर x common आ रहा है, और साथ आ रहा है 2, तो हम यहाँ पर रिखेंगे 2x, 2x minus 2, 3, 6, यहाँ पर 6y आ जाएगा, minus 3y, 3y, तो यहाँ पर हमारे पास आजएगा, 2x minus 3y, 339, तो y किसकी है, अब इसको जब हम लिखेंगे, तो यह इस form में आजएगा, 2x minus 3y, 2x minus 3y, तो अगर आप यह देखें, तो आपके पास यहाँ पर जो common values हैं, और जो आपने बाहर common values लिए हैं, वो दोनों सेम हैं, जो इसका मतलब है, यह इसका square होजाएगा, 2x minus 3y का square, अब question में जब statement में उन्होंने कहा है, factorize करना है by the square root of the following expression, तो हम यहाँ पर लेंगे, square root ले लेंगे, taking square root, तो square root जब हम लेंगे, तो हमारे पास यह value given आजेगी, 2x minus 3y का square, तो हमें पता है, जो square root होता है, हमारा वो 1 by 2 के equal होता है, तो यह value जो है, वो इससे square cancel हो जाएगा, तो हमारे पास given value जो है, वो plus minus की form में आजेगी, 2x minus 3y, ठीक है, यह हमारा answer है, thank you,